इन दस cooking tips को आजमाकर आप किचन क्वीन बन सकती हो। हरी सब्जियों को सूखने से बचाने के लिए इन्हें गोले नरम तौली या कपड़े में लपेट कर रखें। इससे आपकी जो सब्ज़ियाँ हैं बिल्कुल ताज़ी की ताज़ी रहेंगी। नेक्स्ट हमारे टिप्स हैं, आलू को काटने के बाद इन्हें तुरंत ठंडे पानी में भिगो कर रखें। इससे आपके जो आलू है वो काफ़ी समय तक काले नहीं पड़ेंगे, क्योंकि नॉर्मली होता है आलू जो है ना वो जल्दी काले पड़ते हैं। तीसरा टिप्स है हमारे, खाना बनाते समय हाथ जलने पर बारीक पिसा हुआ नमक जो रहता है ना, नमक लगाने से छाला नहीं पड़ते हाथ में। चौथा टिप्स है हमारे, लंबे सफ़र के लिए पूरियाँ बनानी हो तो आटे को पानी के बजाय दूध में गूंधे, गूंध ले। कई दिनों तक आपकी जो पूरियाँ है, रोटी है, वो ख़राब बिल्कुल नहीं होंगे और बिल्कुल अच्छे रहेंगे और आपकी जो सफ़र है वो भी बिल्कुल अच्छी निकलेगी। पांचवा टिप्स है हमारे, सब्जी बनाते वक्त टमाटर ना हो तो नींबू के रस में थोड़ी चीनी मिला दिए तो बिल्कुल टमाटर जैसा स्वाद बन जाएगा। वैसे भी अभी टमाटर बहुत महँगा चल रहा है तो आप ये उपाय जो है वो कर सकते हैं। सिक्स हमारे टिप्स हैं, पानी में नींबू और गुलाब जल की कुछ बूंदें मिलाकर किचन स्लैब साफ करें। इससे स्लैब की सफाई हो जाएगी, मतलब स्लैब की जो सफाई है वो काफ़ी अच्छी तरह से हो जाएगी। सातवां हमारे टिप्स हैं, किचन की टाइल्स पर किसी तरह के दाग धब्बे हैं तो दाग धब्बे को पहले सिरके से पोंछकर उसके बाद गर्म पानी में साबुन मिलाकर साफ करें। आठवां टिप्स है हमारे, दस घर से तिल चट्ठों को भगाने के लिए आप पुदीने के तेल में नमक पानी मिलाकर स्प्रे कर दें, इनसे छुटकारा मिल जाएगी। नौवां टिप्स है हमारे, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने के बाद इसमें एक चम्मच नमक और एक चम्मच गर्म तेल डाल दें, इससे पेस्ट ज़्यादा समय तक ख़राब नहीं होगा। दसवां टिप्स है हमारे, भिंडी की सब्ज़ी बनाते समय यदि भिंडी में चिपचिपापन लगे तो इसमें कुछ बूंदें नींबू का रस डाल डाल कर मिलाएं, इससे आपकी जो भिंडी में है ना बिल्कुल चिपचिपा नहीं होंगे। इस तरह से कुछ किचन टिप्स को फॉलो करें और आप अपने घर को, अपनी किचन को और अपनी सब्जियों को अच्छे बनाएं। Thank you so much.